प्रश्राइब दोस्तों नमस्कार दोस्तों तेंथ क्लास का चौथा चेप्टर चल रहा है आज 4.7 नमर की एक्टिविटी लेके हम आए है जहां हम कंपेर करने जा रहे हैं दो एसीड की पीएच को हम कंपेर करने जा रहे है लिटमस टेस्ट क्या होता है वो भी कंपेर करने जा रहे है तो यहां आपको यह spectrum दिया हुआ है आपके pH paper का यहां dilute acetic acid रखा है और दूसरे में dilute hydrochloric acid रखा है यहां भी एक test tube में dilute acetic acid है और dilute hydrochloric acid है तो आप पहले pH चेक करने के लिए उसको click करके pH paper को acid में dip किजिए क्या फर्क पड़ता है देखिए बरबर देखिए क्या फर्क पड़ा यह color कैसा है इसका acidic गोंड़ दर्म यानिके property थोड़ा कम है यह देखिए comparison है यह ऐसा color है यहां का है न यह जो paper है उसका color ऐसा है और यह कैसा है यह थोड़ा strong acid है यह reddish में जाता है लेकिन यह थोड़ा yellowish में जाता है तो यह acidic acid है वो थोड़ा सा इससे कम acidic हो है ऐसाम कह सकते है नाव litmus test litmus test दोनों को आप click करके अंदर डाल दीजिए और बाहर निकाल यह कि क्या changes दिखता है तो यह देखिए दोनों same acid है और दोनों का litmus test same होने जा रहा है तो पूरा experiment आप दूसरी बार कर सकते ह है restore का button दबा दीजिए पूरा experiment आप दूसरी बार कर पाएंगे as many times as you want पूरा virtual lab का experiment है virtual experiment है अपने घर अपने computer पर अपने आतों से आप कर सकते है दोस्तों तो यह थी हमारी activity number 4.7 from the 10th class 4th chapter carbon and its compounds next activity we came बहुत जल्दी आ रहे है दोस्तों thanks a lot for watching the video thank you very much we hope you enjoyed the video thanks